नमस्कार, मेरा नाम है Dr Rudra Mohan और मैं हूं आपका जानकार जानकार। Oral Health Channel के माध्यम से आज हम बात करेंगे कि Vriddh Logon में मौखिक स्वास्थ्य में क्या चेंजेस आते हैं, यानी क्या परिवर्तन आते हैं और उनका ख्याल कैसे रखना है। तो शुरू करें। तो आज का एपिसोड Vriddh Logon के लिए है, यानी कि ओल्ड पीपल, यानी कि जेरियाट्रिक पॉपुलेशन के लिए है, क्योंकि मुझे लगा कि हमारे पास बहुत सारी जो जनता आती है वो उस श्रेणी की है, वृद्ध श्रेणी की है, और मुझे लगता है कि उनको ये बताना ज़रूरी है क्योंकि जो है बहुत सारी विचारधाराएं जो बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि आप जब वृद्ध होना शुरू हो जाते हैं, जब आपकी एजिंग शुरू हो जाती है, उसके साथ आपके मौखिक स्वास्थ्य में भी कुछ कुछ चेंजेस आते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ओवरऑल आपका जो है बहुत सारी चीज़ें चेंज होती है एजिंग के साथ, because आपका जो बॉडी का टर्नओवर रेट होता है, यानी कि जो जिस क्षमता से आपके सेल्स बढ़ते हैं या रिन्यू होते हैं, वो कम होना शुरू हो जाते हैं। सबसे पहली बात हम करते हैं कि जो आपका सलाइवा है, क्योंकि आपके मुख में जो है सलाइवा और लार होती है, वो बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन प्ले करती है, वो प्रोटेक्टिव फंक्शन प्ले करती है। और ये नोटिस किया गया है कि एजिंग के साथ आपका सलाइवरी फ्लो जो है वो कम हो जाता है, यानी कि लार का जो एक एक तरीके से जो रिसाव है, जो फ्लो है, वो उसका स्तर कम हो जाता है, जिसकी वजह से आपको जो है ओल्ड एज में जो है केरीज यानी कि कैविटीज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो सलाइवा और आपकी लार जो है उसका फंक्शन होता है कि आपको कैविटी से बचाने का। तो अगर आप देखेंगे जो बहुत सारे बहुत ज़्यादा वृद्ध लोग होते हैं उनमें जो है सलाइवरी फ्लो कम हो जाता है, जिसकी वजह से उनके पास कैविटीज ज़्यादा हो जाती हैं। दूसरी चीज़ हम बात करेंगे जो हम बात कर सकते हैं आपका जो प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म आपकी मौखिक त्वचा का है। आपकी जो मौखिक त्वचा है उसमें एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म होता है, एक बैरियर मैकेनिज्म होता है, ताकि जो भी चीज़ आप खाते हैं उसमें कोई भी टॉक्सिन्स या कोई भी ऐसे हार्मफुल केमिकल्स होते हैं वो जो है लीच आउट होकर अंदर घुसते नहीं, आपकी रक्त प्रणाली में नहीं जाते हैं। But over a period of time आपकी जो जो ये प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म होता है, इसमें जो स्किन होती है, जो टर्नओवर रेट होता है वो कम हो जाता है, कोशिका स्तर पर जो है टर्नओवर रेट कम हो जाता है, और ऑन टॉप ऑफ that आपकी स्किन जो है इलास्टिक से थोड़ी सी इनलास्टिक और स्मूथ हो जाती है, जिसकी वजह से उसमें टॉक्सिन्स और जो भी चीज़ें हैं उनका जो है एक तरीके से पर्कुलेशन या लीचिंग ज़्यादा होने के चांसेस हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि आपके पास और क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं बात करना चाहता हूँ कि ओल्ड एज के साथ आपको डिजीजेस होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। देखिए पहले क्या था, लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत कम थी और हेल्थ केयर के ईजाद होने की वजह से और हेल्थ केयर में जो डेवलपमेंट्स हैं उसकी वजह से जो है एज और लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज़्यादा बढ़ गई, जिसकी वजह से जो नंबर ऑफ डिजीजेस हैं वो भी क्रॉनिक लाइफस्टाइल डिजीजेस ज़्यादा बढ़ गई हैं, स्पेशली अराउंड डायबिटीज़ एंड और ये कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ और सेरेब्रोवास्कुलर डिजीज़, हार्ट डिजीज़, ये सब। तो इन सब के अलग अलग जो है प्रणालियां हैं, अलग अलग कंपोनेंट्स हैं, अलग अलग कंसिडरेशंस हैं मौखिक स्वास्थ्य को लेकर, जिसमें मैंने अलग अलग वीडियो बना रखे हैं। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपकी बॉडी की इम्यूनिटी भी गिर जाती है जैसे आप एज करना शुरू कर देते हो। आपका कैलोरिफिक रिक्वायरमेंट यानी कि जितनी एनर्जी चाहिए आपको बॉडी में उसकी रिक्वायरमेंट कम हो जाती है, जितनी एनर्जी आप प्रोड्यूस करते हो उसकी कम हो जाती है, डाइजेशन में प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, इम्यूनिटी कम हो जाती है, आपके फंक्शंस थोड़े से इम्पेयर होने शुरू हो जाते हैं, And on top of that आपको मेंटल चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं, न्यूरोफिजियोलॉजिकल चेंजेस आने शुरू होते हैं, यानी कि आप में जो है एक तरीके से जब आप वृद्ध हो जाते हो तो आपकी जो है क्षमता होती है ब्रश करने की और ये सब मौखिक स्वास्थ्य का जो है घर पे जो है ध्यान देखने की जो देने की जो क्षमता होती है वो कम हो जाती है। एक और चीज़ ये जो हमने नोटिस की है कि इसमें आपकी मानसिकता भी बदल जाती है, because आप जो है जनरली जो है जो वृद्ध लोग होते हैं वो तब तक जो है Dental ट्रीटमेंट या ओरल हेल्थ का ट्रीटमेंट नहीं लेते जब तक जो है उनको इमरजेंसी ना हो कि दर्द बहुत हो रहा है, दांत में बहुत दर्द हो रहा है, कोई सूजन आ गई है, खून बहुत निकल रहा है कहीं किसी मसूड़े से, तब जाके वो जो है इस पे जो है किसी डॉक्टर को मैसेज करते हैं। वरना उनको इस चीज़ से भी फर्क नहीं पड़ता कि दांत अगर गिर गया, ढीले हो गए, कोई बात नहीं, दांत तो गिरना ही है। ये उनको एक नॉर्मल रिस्पॉन्स लगता है कि हम बुढ़े हो रहे हैं तो दांत भी हमारे गिर जाएंगे। बट अब डेंटिस्ट्री इवॉल्व हो गई है। डेंटिस्ट्री में हमने ये नोटिस किया है कि जितने आप जो है अपने दांत बचाएंगे, नेचुरल तरीके से बचाएंगे, उतने जो है आपका फ़ायदा होगा, उतना आपका खाना अच्छे से पचेगा, आपको जो है प्रॉब्लम्स नहीं होंगी, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स नहीं होंगी। क्योंकि अगर आप जो है एज अ वृद्ध व्यक्ति जो है अगर आप जो है खाना आपने जो है दांत खो दिए हैं तो उस चक्कर में क्या होगा कि आप खाना भी जो है वैसा खाना खाना चाहोगे जिसमें जो है ज़्यादा चबाना ना पड़े, तो वो आप शुगर सब्सटेंस, शुगरी सब्सटेंसेस ज़्यादा लोगे, जिसकी वजह से आपको डायबिटीज़ का रिस्क रहेगा, आपको आई बी एस की प्रॉब्लम रहेगी, आपको डाइजेस्टिव इश्यूज रहेंगे, क्योंकि वो पाचन ही नहीं हो रहा है। प्रोटीन क्वांटिटी आपकी कम हो जाती है इसी चक्कर में, क्योंकि जो है आपको जो है आप कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा लेना पसंद करते हो, क्योंकि प्रोटीन के सोर्सेज जनरली जो है वो चबाने वाली चीज़ें होती हैं, जैसे कि आपका मीट हो गया, आपके you know सब्जियां हो गई। तो अगर आपके पास दांत ही नहीं रहेंगे और आप दांत की देखभाल नहीं करोगे, क्योंकि आपकी मानसिकता ऐसी है, आपको सोचना है कि अब हम वृद्ध हो गए हैं तो हम जो है दांत तो गिरना ही है, तो इस मानसिकता को चेंज करना बहुत ज़रूरी है। ऑन टॉप ऑफ that अगर हम बात करें कि आपकी पेरियोडोंटल हेल्थ यानी कि जो मसूड़ों की मसूड़ों का जो स्वास्थ्य है वो भी गिरता है, उसमें ज़रूरी ये नहीं है कि आपने जो है अपना ध्यान नहीं रखा, लेकिन आपके दांत और मसूड़े इतने टाइम से एक्सपोज हो रहे हैं प्लाक और बैक्टीरिया से, तो उसका क्यूमुलेटिव इफेक्ट आता है कि आपका जो है मसूड़ों की समस्या ज़्यादा हो जाती है। ऑन टॉप ऑफ that आपके जो चेंजेस आ रहे हैं मेंटल चेंजेस कि आपको अब मन नहीं करता है ज़्यादा डॉक्टर के पास जाने का, आप इतने ज़्यादा कॉन्शियस नहीं हो कि कोई प्रॉब्लम हो रही है कि मुंह में नहीं हो रही है, जब तक उसमें दर्द नहीं होता है। एंड उससे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप हो सकता है चीज़ें भूलना शुरू कर रहे हो, आप जो है ब्रशिंग ठीक से नहीं कर पा रहे हो, जिसकी वजह से जो है ब्रशिंग ठीक से हो नहीं रही है, मैनुअल डेक्सटेरिटी नहीं रह रही है, और उस चक्कर में जो है आप एक तरीके से अपना वो ठीक नहीं कर पा रहे हो, अपना मौखिक स्वास्थ्य को जो है ध्यान नहीं रख पा रहे हो। एक और चीज़ आती है जब हम बात करते हैं डेंचर्स के बारे में, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं अभी भी इम्प्लांट्स में बिलीव नहीं करते, इम्प्लांट सपोर्टेड प्रोस्थेसिस में बिलीव नहीं करते, यानी कि बत्तीसी या कोई भी दांत को रिप्लेस करने के लिए इम्प्लांट के बजाय वो जो है चाहते हैं कि हम डेंचर पहन लें, जिसको हम सेट बोलते हैं या बत्तीसी बोलते हैं। वो पहनने से एक और चीज़ होती है कि वहाँ पे भी आपका प्लाक रिटेंशन होता है, उससे आपको जो है कैंडिडियासिस के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं अगर आप उसकी सफाई नहीं रखते हैं। सफाई रखने में भी कारण यही आता है कि हो सकता है आपको मन ना करे, हो सकता है पूरे टाइम पहने रहें। ये भी बहुत लोग गलती करते हैं कि डेंचर पूरे टाइम पहनते रहते हैं। ये इंपॉर्टेंट चीज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आपको पूरे टाइम नहीं पहनना है, उसको रात को उतार के रखना है, उसको सफाई करनी है।
उसके ऊपर जो है आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो शारीरिक आपका एक तरीके से ब्रेकडाउन होना शुरू होता है एजिंग के साथ में, उससे सबसे प्रॉब्लम्स आनी शुरू होती हैं। एंड मेनली सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो मानसिकता चेंज हो गई, मैं इस पर बहुत ज़्यादा जो है तवज्जो दे रहा हूँ कि आपकी जो मानसिकता जो चेंज हो जाती है कि हमें जब तक दर्द नहीं होगा तब तक हम जो है डेंटिस्ट को नहीं दिखाएंगे, जब तक हमें पस नहीं पड़ेगा, मवाद नहीं पड़ेगा, दांत बिल्कुल हिलने की जैसे कगार पे नहीं होगा और दर्द जो है बर्दाश्त के बाहर हो जाएगा, तब तक ही करेंगे। प्रिवेंटिव साइड तो लोग सोचते भी नहीं है, क्योंकि लोग सोचते नहीं कि भैया प्रिवेंशन करना ज़रूरी है। तो लोग तभी जो है Dental ट्रीटमेंट को देखते हैं कि जब उनको एक तरीके से अपने आप को बिल्कुल जो है झिंझुड़ना पड़ता है दर्द से। एक और मानसिकता की बात यह है कि बहुत सारे लोगों को अभी भी लगता है कि डेंटिस्ट लोग पैसा खाने की मशीन है। ऐसा कुछ नहीं है। हम जो जो हैं, जो जो जेन्युइन हैं, वो चाहते हैं कि आप लोग ठीक होएं। और हो सकता है Dental ट्रीटमेंट, जो मैं भी मानता हूँ कि बहुत जगह अच्छा कारगर सक्षम Dental ट्रीटमेंट बहुत महंगा होता है, लेकिन उसके बाद जो हम आपको वैल्यू देते हैं, चाहे वो इम्प्लांट सपोर्टेड डेंचर हो चाहे वो डेंचर हो, इस चीज़ के बारे में आपको तूल देना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जो मैं बात कब से बोलता आ रहा हूँ कि दांत नहीं तो आंत नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेइंग है, ये हमारे पूर्वज कह गए हैं और ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे जो है खाने का तरीका बहुत चेंज हो गया, खान पान चेंज हो गया है, फिजिकल एक्सरसाइज हमारी कम हो गई है, हम रिफाइंड शुगर ज़्यादा लेते हैं, हमें शुगर की प्रॉब्लम ज़्यादा हो गई है। तो इन सब चीज़ों पर आपको तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वृद्ध श्रेणी के एक व्यक्ति हैं तो आपको इस चीज़ पर ध्यान रखना ज़रूरी है कि बस एक सिंपल सा फंडा है, three into two is equal to six वाला फॉर्मूला मैं बोलता हूँ कि तीन बार जो है तीन महीने में आपको ब्रश चेंज करना है, दो बार दिन में ब्रश करना है और हर छः महीने में अपने डेंटिस्ट को एक बार दिखा लीजिए, आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे और कुछ नहीं करना है। बहुत लोग मेरे से पूछते हैं सर इतना महंगा है, और मेरे से पूछते हैं आपकी फ़ीस क्या है। मेरी फ़ीस है दो मिनट, दो मिनट आप ठीक से ब्रश कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मान लिया बहुत सारे लोग जो हैं जो जब वो वृद्ध अवस्था में आ जाते हैं तो उनकी जो है उस उस लेवल की डेक्सटेरिटी नहीं रहती कि आप वो नेचुरल तरीके से आप ब्रश कर पाएँ। उसके लिए संसाधन होते हैं। संसाधन का मतलब है आपके पास इलेक्ट्रिक टूथब्रश होते हैं जिसमें आपको खुद नहीं टूथब्रश हिलाना है, वो अपने आप घूम के जो है आप, आपको बस रखना है और उसको हल्का सा चलाना है, वो आप कर सकते हैं। ऑन टॉप ऑफ that जो रिंसेज होते हैं, जैसे क्लोरहेक्सिडीन रिंसेज है, माउथ वॉशेज हैं, वो आपके लिए काफ़ी कारगर रहेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है डेंचर वाले पेशेंट्स को बहुत ध्यान रखना ज़रूरी है कि अपने डेंचर के स्पेशलिस्ट को दिखाते रहिए। कोई डेंचर लूज हो गया है, डेंचर में सोर आ गया है, अल्सर आ गया है, तो उसका ध्यान रखना है। On top of that denture को अगर रिप्लेस कराना है या इम्प्लांट कराना है तो ये सब चीज़ें करानी ज़रूरी है, क्योंकि आपका मौखिक स्वास्थ्य और आपका शारीरिक स्वास्थ्य दोनों एक दूसरे से बहुत मिले जुड़े हैं, तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर आप अपने मौखिक स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य भी बिल्कुल सही रहेगा। तो मैं आपसे बस यही अनुरोध करता हूं कि अगर आप किसी वृद्ध श्रेणी के वृद्ध अवस्था में व्यक्ति हैं तो जितने पॉसिबल जल्दी हो सके अपने डेंटिस्ट को दिखाइए, एक प्रिवेंटिव चेकअप कराइए, एक प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप कराइए अपने दांतों का, और अपने मौखिक समस्या के बारे में वर्णन करते हुए उनसे जो है इलाज का आप जो है उपाय लीजिए। तो ये था आज का episode. Please like share subscribe करिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिल जाएं। अगर आप मेरे से संपर्क करना चाहते हैं, ये मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स, कृपया करके मुझे डायरेक्टली संपर्क ना करें, मुझे अपने WhatsApp पे नाम, स्थान और मौखिक समस्या का वर्णन करते हुए मुझे मैसेज डालिए, जिसमें मैं दो दिन में उसका जवाब दूंगा।
और उसके बाद जो है हम वार्तालाप करेंगे। और अगर आपके पास कोई क्वेरीज, डाउट्स, एप्रीहेंशंस या इनसाइट्स हैं तो उसको जो है अपने यूट्यूब कमेंट सेक्शन में डालना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, नमस्ते।